Hello dear students, welcome back to Organized Knowledge Channel और आज की जो वीडियो है उसमें हम डिसकस करेंगे वाक्षीट नमबर 64, क्लास 9th विशे सामजिक विज्ञान है और ये वाक्षीट आपके लिए 6th of January 2022 के लिए शेडिूल की गई है आज की जो वक्षीट है बच्चो उसमें हम पार्ट 4 जो है आपका जलवाईू उसको कंटीनू करते हुए आगे पढ़ेंगे सो वक्षी शुकरने से पहले प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए बेल आइकन को प्रेस कर लो ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन वो समय से मिल जाए सो देखे क्या दिया गया है आज की वक्षीट में भारतिय मांसून को प्रभावित करने वाले अन्यकारक पिछली जो वक्षीट थी उसमें हमने पढ़ा था कि भारतिय मांसून को प्रभावित जो है करने वाले कौफी सारे कारक थे जिनके बारे में हमने पढ़ा इस वक्षीट में हम कुछ और अन्य कारक पढ़ेंगे यानि क्या केवल वही कारक भारतिय मांसून को प्रभावित करते हैं जो भारतिय महादिवीप में है या जो वैश्विक स्तर पर अगर कोई कारक है तो क्या वैश्विक के स्तर पर अगर किसी जो आप कह सकते हो को स्थिती में परिवर्तन होता है तो क्या उसका प्रभाव भी मांसून के उपर पड़ता है या नहीं पड़ता ये हम इस वक्षीट में जानेंगे दक्षिनी महासागरों के ऊपर दाव की स्थिती में परिवर्तन भी मांसून को प्रभावित करती हैं आमतोर पर जिब उषन कटी बंदिय पूर्वी दक्षिन प्रसांत महसागर उच दाब का अनुभव करता है, लेकिन कुछ वर्षों में दाब की स्थीती में क्या हो जाता है? उलट फेर हो जाता है, और पूर्वी हिंद महसागर की तुलना में पूर्वी प्रसांत में दाब जो है वो कम होता है, डावकी स्थीती में इस आवधिक परिवर्तन को दक्षनी दोलन के रूप में जाना जाता है, ठीक है, तो देखे, हम थोड़ा सा इसको डिटेल में समझने की कोशिश करते हैं कि ये दक्षनी दोलन है क्या, इसके लिए हम एक जो मैप है, उसके साथ इसक समझेंगे अब इसको हम यहाँ से समझेंगे देखे इसमें होता क्या है हमने पड़ा था कि उत्री और दक्ष्णी कोलार्द की जो व्यापारिक पावने है gonna get what, यहाँ पर जो है क्या हो जाती है इस तरह पानी जो ठंडा रहता है यहां से तो हमने पड़ा था कि यह तो जो है उच्छ दाव का चेतर बन जाएगा और यहां पर पानी गरम होने से यह चेतर जो है वो निम्नदाव का चेतर बन जाएगा अब जो पवन चलती है हवा चलती है वो कहां से होगी उच्छ दाव से निम्नदाव की ओर चलती है क्लियर उच्छ दाव से निम्नदाव की ओर अब यहां पर क्या होगा कई बार ऐसी प्रिस्तितिया होती है ऐसे यहां पर परिवर्तन होता है इन व्यापारिक पावनों में कि वो अपने साथ पानी को ज़्यादा वहा कर नहीं ले जाती और पानी जो है वो यहां आकर गरम होने की बजाए यहीं पर क्या हो जाता है गरम हो जाता है ठीक है अब जब पानी यहीं पर गरम हो जाएगा तो यह जो है क्या बन जाएगा अब यह निम्नदाब बन गया और यह जो है यहाँ पर उच्चदाब बन जाता है इसलिए अब जो पवने हैं वो क्या होंगी वो उच्दाब से निम्नदाब की और आती है इसी परिवर्तन को देखे जो यहां से यहां तक पवने चलती है यह normal condition नहीं है जब पवने यहां से यहां चलती है यह नॉर्मल है तो जब यहां पर पवने यहां से यहां आती है जो परिवर्तन है इसको हम दक्षिन दोलन के रूप में जानते हैं ठीक है यह क्या होगा यह दक्षिन दोलन होती है ठीक है और यह जो पवने जो चलती है इनको हम क्या कहते ह जो पवन चली गरम जल धारा की जो पवन जो है चली उल्टी तो उसको हम क्या कहते हैं उसको हम El Nino कहेंगे यानि El Nino और दच्चनी दोलन क्या है एक दूसरे के साचोए मिले हुए है अब यह Engle nino ऐक Spanish शब्द है जिसका अर्थ है Baby Christ ठीक है बेबी क्राइस्ट का मतलब क्या है यहाँ पे क्योंकि यह धारा क्रिश्मिस के दोरान जो है बहनी शुरू होती है तो लगबग जो है क्रिश्मिस कब है 25 दिसंबर तो 25 दिसंबर के आसपास जो बेबी क्राइस्ट है ऐल नीनो यह धारा बहनी शुरू होती है यानि उ तो यहां पर हमने normally क्या दिखा कि यहां पर थंड़ा थंड़ा जल होगा यहां गरम जल हो जाता है लेकिन आप situation उल्टी हो गई, Alino जब बन रहा है तो यहां पर गरम होगा और यहां पर थंड़ा होगा और धारा जो है वो उल्टी बहेगी ठिक है दक्षिनी महासागरों के उपर दाव की स्थिती में परिवर्तन एल नीनो से जुड़े हैं इसलिए इस गटना को एल नीनो दक्षिनी दोलन के रूप में जाना जाता है तो ये गटना क्या हो जाएगी एल नीनो दक्षिनी दोलन उसके बाद देखे एल नीनो में व्यापारिक पवने जो है वो कमजोर हो जाती है और भारतिय उप महादवीब में कम बारिश होती है और वहाँ पर जो बारिश है वो कम हो जाती है यह मांसून कम हो जाती है नेश देखिए कारियोलिस बल है अब यह कारियोलिस बल क्या है पृत्वी के गुहुनन के कारण अब पृत्वी जो है वो क्या है लगातार घूम रही है तो एक आभासी बल के कारण पवने उत्तरी गो लार्द में बाई और विक्षेपित हो जाती हैं ठीक है तो देखे परत्वी जो है वो क्या कर रही है गुम रही है अब होता क्या है कि जो पने जो उत्तर गॉलार्द में है वो ऐसे इस तरह से ठीक है यहां पर क्या होगा DJ sets और दक्षिनी गोलारद में पवने वो क्या हो जाती है पवने बाई और विक्षेपित हो जाती है ठीक है तो यहां से यह जो पवने है यह क्या हो जाएंगी इस तरह से दाई और और इस तरह से बाई और जो है वो विक्षेपित हो जाती है इस बल के कारण और यह बल जो है इ ये जो गटनाय हैं, अगर हम बात करें, कParkeriole Bell की, El Niño की दक्षini, जो हमने अभी पढ़ आया, पर दक्षini दोलन, तो ये सारी गटनाय हैं, जो की मानसून को ऊपर भाविते करती हैं, अब आपको यहां पर आसान से चार प्रैश्ने दिये गए हैं, जिनके आंसर हम करेंगे पहला प्रेशन है दक्षनी दोलन क्या है तो आमतोर पर जब उशन कटी बंदिये पूर्वी दक्षन प्रशांत महासागर उच्च दाब गान उभव करता है और उशन कटी बंदिये पूर्वी हिंद महासागर कम दाब गान उभव करता है लेकिन प्रशांत पर दाब जो है वो कम हो जाता है और दाब की स्थीती में इस आवदिक परिवर्तन को ही दक्षिन दोलन के रूप में जाना जाता है यह आंसर लिखतेंगे इसका क्या प्रभाव है तो एल नीनो एक ऐसी घटना है जिसमें पेरु के तटपर हर दो से पात साल में ठंडी दारा के स्थान पर एक गरम समुदरी जल धारा बहती है दक्षिनी महासागरों के उपर दाव के स्थीति में परिवर्तन जो है वो एल नीनो से जुड़े हैं इसलिए इस गटना को एल नीनो दक्षिनी दोलन के रूप में जाना जाता है एलीनो में व्यापारिक पवने कमजोर हो जाथी हैं और भारतिय महादिविप में कम बारिश होती है तो ये आnसर आप इसमें लिख देंगे नेक्स देखे प्रेशन तीन है उत्तर से पवने उत्री गोलार्द में दाहिने और और दक्षिनी गोलार्द में दक्षिन से बाई और विक्षेपित क्यों हो जाती हैं तो इसमें लिखेंगे सामानेते इस पवन को उत्री गोलार्द में उत्तर से दक्षिन दिशा में ठीक है और दक्षिनी गोलार्द में दक्षिन से उत्तर दिशा में परवायत होना चाहिए किन्तु फेरियल के नियम एवन कौरियलिस बल के कारण ये उतरी गोलार्द में अपने दाई और तसदक्षणी गोलार्द में अपने बाई और विक्षेपित हो जाती है ठीक है तो हमने अभी पड़ा था कॉरियलिस बल जो है उसके कारण इन पवनों की दिशा जो है वो क्या हो जाती है विक्षेपित हो जाती है नेक्स देखिए प्रेशनित चार है भारतिय मानसून केवल भारतिय उप महादिव के भीतर हो रही परिगटनाओ पर ही निर्वर नहीं करता बलकि दुनिया बर में हो रही परिगटनाओ पर भी निर्वर करता है इस कथन के आपको पुष्टी करनी है तो भारतिय मानसून आक्टिक दोलन है जेट दाराएं होती है कॉरियलिस बल है एल नीनो है और दक्षनी दोलन है तो इन गटनाओं का भी जो है मांसून है उनके उपर प्रभाव पड़ता है तो यह थी आपके आज के सस्टी की वरक्षीट आई होप सभी वच्चों को यह क्लियर है कोई भी जबादी आपके तो प्रेदात है भी गर प्रहाती है तो यह कोई आपके पूरणी तो यह है वरक्षणी दीनाओनाच में चलियर है रसनाओवरा रशायाव प्रभावटर प्रित पर तो यहूजए परियर है पर यह झाद़ित में आपके थादाद परूं